Hello everyone, welcome back to your own channel. आज हम करने जा रहे हैं आपकी वर्कशीट नंबर 82 विषय गणित कक्षा नौ, हमारी डेट तीन फरवरी, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वर्कशीट में हम आपका जो टॉपिक है गोले तथा अर्ध गोले का पृष्ठ क्षेत्रफल, इसको आज हम करेंगे, ठीक है। सबसे पहले आपको पता होना चाहिए जो गोला है पृष्ठ क्षेत्रफल, इसकी समझ आपको होनी चाहिए। तो देखो यहाँ पे कुछ आपको आकृतियाँ दिख रही हैं। आकृति में आप एक गोला और हमारे आसपास दिखने वाली गोले के आकार की कुछ वस्तुएँ देख सकते हैं, जैसे ग्लोब हो गया, ठीक है, फुटबॉल वगैरह, ये बॉल होती है आपके पास। तो गोले का जो पृष्ठ केवल एक वक्रीय फलन होता है, ठीक है, सिर्फ एक कर्व होता है इसमें, एक वक्र होता है। तो एक गोले की पृष्ठीय क्षेत्रफल उसकी त्रिज्या के बराबर त्रिज्या वाले चार वृत्तों के क्षेत्रफल के बराबर होता है। क्या कह रहा है, मान लीजिए आप जो इसकी त्रिज्या है ना, इतनी त्रिज्या के अगर हम चार वृत्त ले लें, वृत्त तो आपको पता ना जो सर्कल होते हैं, चार वृत्त ले लें तो उसके बराबर इसका क्षेत्रफल होता है। जो इनका क्षेत्रफल है ना, इन चारों को अगर हम जोड़ दें तो वो किसके बराबर होगा, एक गोले के बराबर होगा। कहने का मतलब देखो, जो वृत्त है उसका क्षेत्रफल क्या होता है, पाई आर का वर्ग होता है, पाई आर का वर्ग होता है। ऐसे चार हमने वृत्त लिए हैं तो क्या हो जाएगा, चार पाई आर का वर्ग। तो जो गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल है वो क्या हो जाएगा, फोर पाई आर का वर्ग। आर क्या है, गोले की त्रिज्या है, ठीक है। उदाहरण के तौर पे मान लीजिए आपको क्वेश्चन दिया हुआ है कि चौदह सेंटीमीटर त्रिज्या वाले गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल आपको बताना है, क्या होगा। तो इसका पृष्ठीय क्षेत्रफल का फॉर्मूला क्या होता है, जो ऐसे होगा वो क्या होगा, फोर पाई आर का वर्ग होगा, ठीक है। तो यहाँ से क्या होगा, फोर इंटू पाई क्या होगा, ट्वेंटी टू बाई सेवन, और आर का आर कितना दिया हुआ है, चौदह दिया हुआ है, बस इसको सेवन से फोर्टीन कर दिया, टू पे मल्टीप्लाई कर दो इनको सिंपली, ठीक है। तो two four six four centimetre का वर्ग आपका आंसर आएगा, ठीक है। ये हो गया आपका वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल गोले का। अब आगे देखो, अगर आप क्या करते हो कि ये आपका क्या है, हेमिस्फीयर है, अर्धगोला है। अर्ध आप हेमिस्फीयर क्या होता है, अर्धगोला क्या होता है, अगर आप गोले को बीचों बीच से काट दो तो क्या बन जाएंगे आपके पास, अर्धगोले हो जाएंगे, ठीक है। तो आपने एक ठोस गोला लिया है और उसके बीच से उसको केंद्र से जाते हुए एक तल द्वारा दो भागों में काट लिया। दो भाग जो आपने कर दिए तो जो गोला है दो बराबर भागों में बढ़ जाता है, जिसमें से प्रत्येक भाग क्या है, अर्धगोला है, ठीक है। तो एक अर्धगोले में दो फलक होते हैं, एक तो ये ऊपर वाला फलक हो गया, एक नीचे वाला फलक हो गया, एक वक्री हो गया और एक समतल हो गया। ये समतल वाला हो गया और ये वक्र आपका भाग हो गया, ठीक है। तो अर्धगोले का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल क्या होता है, गोले के पृष्ठ क्षेत्रफल का आधा। गोले को आपने आधा किया है ना, तो जो उसका क्षेत्रफल है वो भी क्या हो जाएगा, आधा हो जाएगा, है ना। तो इसका क्षेत्रफल क्या होता है, चार पाई आर का वर्ग होता है, ठीक है। यहाँ पे देखो चार पाई आर का वर्ग होता है, इसका आधा कर दो, आधा कर दिए, दो कट गया, क्या आंसर आएगा, टू पाई आर का वर्ग ही क्या हो जाएगा आपका अर्धगोले का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल, जिसमें आर क्या है आपकी त्रिज्या है, ठीक है। तो मान लीजिए अब आपको क्या करना है, ये तो आपका वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल हुआ है सिर्फ, ठीक है, क्योंकि वक्र ये फलक का हुआ है। अगर आपको ये बोला जाए कि अर्ध गोले के दोनों फलक लेना है तो वो क्या बन जाएगा, संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल या कुल पृष्ठ क्षेत्रफल। और कुल पृष्ठ क्षेत्रफल का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, जो वक्र है, वक्र है ये ना, ये टू पाई आर का वर्ग, इसमें एक नीचे का जो है उसका हिस्सा, उसका क्षेत्रफल और जोड़ दो, क्या हो जाएगा, नीचे वृत्त है ना, क्या होता है वृत्त का क्षेत्रफल? पाई आर का वर्ग होता है। तो बस वो हमने इसमें जोड़ दिया तो दो प्लस एक, तीन पाई आर का वर्ग हो जाएगा। ये क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा कुल पृष्ठ क्षेत्रफल अर्धगोले का, और ये क्या हो जाएगा? आपका वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल, ठीक है। अब देखो यहाँ पे एग्जाम्पल्स हैं छोटे छोटे। सबसे पहले चौदह सेंटीमीटर त्रिज्या अर्ध, त्रिज्या वाले अर्ध गोले का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल निकालो। वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल क्या होता है? टू पाई आर का वर्ग होता है। टू पाई क्या होता है? Twenty two by seven R का वर्ग, आर आपको दिया हुआ चौदह, तो चौदह का वर्ग चौदह गुना में चौदह, बस इसको कट कर दो, जो आपका आंसर आएगा क्या आएगा? One two three two centimetre का वर्ग, ठीक है। ये क्या है? अर्धगोले का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल। अब आपसे आपको बोला जाए कि इसका संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल क्या होगा? संपूर्ण में क्या होगा? जो नीचे वाला क्या होता है फॉर्मूला, थ्री पाई आर का वर्ग होता है ना, तो थ्री पाई आर का वर्ग हो जाएगा three pi twenty two by seven R का वर्ग, आर क्या है चौदह गुना में चौदह, कितना हो जाएगा? One eight four eight centimetre का वर्ग आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। ये हो गया आपका टोटल सरफेस एरिया, ठीक है, कुल पृष्ठ क्षेत्रफल, और इधर क्या था आपका वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल। अब नीचे एक और इम्पॉर्टेंट आपको क्वेश्चन दिया हुआ है, ठीक है। इसमें क्या बोला है आपको कि एक अर्धगोलाकार कटोरा है जो 0.25 सेंटीमीटर मोटे स्टील से बना है, मतलब जो इसकी मोटाई है, ये जो हिस्सा है ये कितना है, 0.25 है, ठीक है। तो इस कटोरे की आंतरिक त्रिज्या आपको दी है, अंदर वाली जो त्रिज्या है वो दी है आपको पाँच सेंटीमीटर। तो पहला भाग आपको क्या निकालना है, आंतरिक वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल निकालना है। आंतरिक अंदर की जो त्रिज्या है वो दे रखी है, तो आंतरिक पृष्ठ क्षेत्रफल आसानी से निकाल पाओगे। क्या होता है वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल अर्धगोले का, टू पाई आर का वर्ग होता है। आर क्या है यहाँ पे, आंतरिक त्रिज्या है आर, आर और हमें वो पता है पाँच है, तो टू पाई हमें लेना है तीन पॉइंट चार, तीन, सॉरी, तीन पॉइंट चौदह, और आर का वर्ग क्या हो जाएगा, पाँच गुना में पाँच, बस इसको हमें गुना करने पर आंसर मिलेगा वन फाइव सेवन सेंटीमीटर का वर्ग, ठीक है। दूसरा भाग क्या बोला है, बाहरी वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल आपको निकालना है। तो बाहरी वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल क्या होगा, टू पाई आर का वर्ग होगा, ठीक है। तो टू पाई आर का वर्ग होगा, सिर्फ त्रिज्या बाहर वाली नहीं ली, बाहर वाली त्रिज्या क्या होगी, ये इनर वाली और ये इसकी मोटाई। अगर आप इन दोनों को जोड़ देते हो तो टोटल कितना हो जाएगा, पाँच पॉइंट पच्चीस, पाँच जमा में जीरो पॉइंट पच्चीस, तो टोटल निकलाएगी पाँच पॉइंट पच्चीस। तो बस आर की जगह पाँच पॉइंट पच्चीस हमने रखा है, बस इसको गुना करने पर आंसर कितना आ जाएगा, one seven three point zero nine centimetre का वर्ग, ठीक है। तो ये क्या है, वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल और अंदर का आंतरिक है और ये बाहरी वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल। अब तीसरा भाग दिया हुआ है कुल पृष्ठ क्षेत्रफल आपको ज्ञात करना है। कुल में क्या हो जाएगा, अंदर वाला हिस्सा बाहर वाला हिस्सा, ये दो तो है ही, है ना। अर्धगोले का कुल पृष्ठ क्षेत्रफल क्या होगा, आंतरिक वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल, बाहरी वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल प्लस में रिंग का क्षेत्रफल। रिंग का क्षेत्रफल जो ये ऊपर रिंग बन रही है ना, इसका क्षेत्रफल, इसका क्षेत्रफल क्या होता है, पाई आर का वर्ग माइनस आर का वर्ग, ठीक है? जो बाहरी त्रिज्या है माइनस में आंतरिक त्रिज्या। तो यहाँ पे ये दोनों तो आपके पास है आंतरिक पृष्ठ क्षेत्रफल 157 है, बाहरी 73.09 और वह आप जो रिंग का क्षेत्रफल है वो क्या होगा? टू, सॉरी, पाई आर का वर्ग माइनस आर का वर्ग। तो बस इसको निकालना है आपको, ये दोनों तो एज it is हैं आपके, ठीक है? इसको निकालो, पाई क्या है? तीन पॉइंट चौदह, आर का वर्ग पाँच पॉइंट पच्चीस माइनस में जो आंतरिक वर्ग है पाँच, ठीक है, पाँच का वर्ग। इसको सॉल्व करोगे तो आंसर आएगा एट पॉइंट ज़ीरो फाइव। बस अब तीनों को जोड़ दो, तीनों को जोड़ने पर आंसर मिलता है three three eight point one four centimetre का वर्ग, जो कि आपका क्या है, अर्धगोले कटोरे का पुल कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल है, ठीक है। ये हो गया आपका उदाहरण दूसरा। अब हम चलते हैं हमारे प्रश्न उत्तर पे, जो आज आपकी वर्कशीट में गिवन है करने के लिए। तो ये चार प्रश्न आपको गिवन है। पहला आपका क्वेश्चन है, 21 सेंटीमीटर व्यास वाले गोले का पृष्ठ क्षेत्रफल ज्ञात करो। आपको क्या करना है, गोले का पृष्ठ क्षेत्रफल निकालना है। फॉर्मूला पता होना चाहिए, क्या होता है, फोर पाई आर का वर्ग होता है। फोर पता है आपको, पाई पता है आपको, आर का वर्ग मतलब आर पता होना चाहिए जो आपको दे रखा है, बस वैल्यूज पुट कर दो यहाँ पे, ठीक है। ये आपका क्वेश्चन नंबर वन क्या दिया हुआ है, एक मिनट, फॉर्मूला क्या होता है, फोर पाई आर का वर्ग होता है। Four pi twenty two by seven R का वर्ग, आर आपको दे रखी है इक्कीस, सात से इक्कीस कट गया तीन भी, तो आपका आंसर आएगा five five four four centimetre का वर्ग। ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर वन, ठीक है, ये छोटा सा। चलिए नेक्स्ट है question number two. Second question में आपको क्या दिया हुआ है कि एक 21 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले अर्धगोले का वक्र तथा संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो 21 सेंटीमीटर वाला त्रिज्या मतलब आपको क्या करना है, यहाँ पे आर आपके पास 21 सेंटीमीटर है, ठीक है, आपको उसका वक्र और संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालना है, बस वैल्यूज पुट करनी है, सिंपल वैल्यूज पुट कर दो। जो वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल वो होता है वो क्या होता है, टू पाई आर का वर्ग होता है, two pi twenty two by seven, R क्या है हमारे पास इक्कीस है, ठीक है, सात से इक्कीस कट गया तीन पे आंसर क्या आ जाएगा two seven seven two centimetre का वर्ग। ये क्या हो जाएगा वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल। फिर उसने पूछा है कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल जो कि क्या होता है, थ्री पाई आर का वर्ग होता है, three pi twenty two by seven, और आर का वर्ग क्या होगा इक्कीस गुना में इक्कीस, ठीक है। तो तो आपको यहाँ से आ जाएगा थ्री कट हो जाएगा, तो आपका जो आंसर आएगा सॉल्व करने पे आएगा four one five eight centimetre वर्ग, ठीक है। तो ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर टू। नेक्स्ट है question number third. Third question क्या है, उस गोले की त्रिज्या ज्ञात कीजिए जिसका पृष्ठ क्षेत्रफल 154 सेंटीमीटर वर्ग है। अब की बार आपको पहले ही पृष्ठ क्षेत्रफल दिया हुआ है 154 सेंटीमीटर वर्ग, आपको सिर्फ क्या करना है, त्रिज्या निकालनी है। तो देखो क्वेश्चन थर्ड क्या करना है, थर्ड क्वेश्चन में आपको गोले का पृष्ठ क्षेत्रफल चार पाई आर स्क्वायर होता है, राइट। तो इसके अंदर ये आपको पहले से ही दे रखा है गोले का पृष्ठ क्षेत्रफल 154, इसमें आप वैल्यूज पुट करो 422 बाई सेवन are आपको निकालना है, ठीक है। तो यहाँ पे सेवन है, सेवन चला जाएगा ऊपर और ये आ जाएगा नीचे, ठीक है। तो आपको अब इस यहाँ पे ऐसे लिखने के बाद 22 से 154 कट जाता है सेवन पे, तो आपके पास क्या आता है सेवन इंटू सेवन ठीक है, नीचे क्या आपके पास फोर है तो सेवन इंटू सेवन में फोर को ऐसे लिख सकते हो टू इंटू टू तो यहाँ पे सेवन बाई टू का स्क्वायर हो गया, इसका वर्ग हो गया, है ना? तो बस उसको मैंने क्या कर दिया, यहाँ पे स्क्वायर से स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा। कैंसिल नहीं होता, ये सिर्फ मतलब आपको समझाने के लिए कैंसिल नहीं होता कभी भी, मतलब इसकी वैल्यू इक्वल हो जाती है। आर के इक्वल क्या हो जाएगा, सेवन बाई टू, जिसको आप थ्री पॉइंट फाइव सेंटीमीटर भी लिख सकते हो, ठीक है। सो ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर थर्ड। नेक्स्ट है last question, question number four. Question four क्या है, एक त्रिज्या आर सात सेंटीमीटर वाला लंब वृत्तीय बेलन एक गोले को पूर्णात्य घेरे हुए है, ठीक है। मतलब क्या हो गया, जो ये बेलन है ना, बेलन के अंदर क्या है, गोला है। तो आपको क्या करना है, इसका गोले का पृष्ठ क्षेत्रफल निकालना है। तो ये तो आप सीधा सा निकाल सकते हो, आर आपको दे रखा है, इसका पृष्ठ क्षेत्रफल आप निकाल सकते हो, चार पाई आर का वर्ग फॉर्मूला रख के बस, ठीक है। इसमें क्या करना है, बेलन का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल आपको ज्ञात करना है। यहाँ पे बेलन का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल होता है टू पाई आर एच होता है। आर आपके पास सात सेंटीमीटर दिया हुआ लेकिन एच नहीं दिया हुआ। एच क्या होगा, ये आपके पास क्या है, आर है, और ये ऊपर भी आर है, तो इन दो आर से मिलकर ये पूरा एच बन गया ना हमारा, है ना। तो एच क्या हो गया मेरे पास, एच मेरे पास टू are हो गया, है ना। तो बस यही इसकी वैल्यूज पुट करनी है। टू are मतलब टू मल्टीप्लाई are क्या है, सेवन, तो two multiply seven fourteen centimetre हो गया। देखो क्वेश्चन फोर, पहला क्या है, गोले का पृष्ठ क्षेत्रफल फोर पाई आर का वर्ग, ठीक है। तो four pi twenty two by seven, R क्या आपके पास सेवन दिया हुआ है, सेवन से सेवन कट गया, आंसर कितना आ जाएगा सिक्स वन सिक्स एंड एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट। सो यहाँ से क्या हो जाएगा, सेवन से सेवन कट गया, आपका six one six centimetre square आया। अब बेलन का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल निकालना है, टू पाई आर एच होगा, ठीक है। एच क्या है आपके पास फोर्टीन सेंटीमीटर, अभी मैंने आपको बताया, ठीक है। तो two into twenty two by seven R into forty, R into H, तो सेवन से सेवन कट गया, आपका आंसर आएगा क्या आएगा इसका भी six one six centimetre square आएगा, ठीक है। तो ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर फोर। तो ये फोर क्वेश्चन आज आपकी वर्कशीट में गिवन थे। I hope आपको अच्छे से समझ में आ गए हैं। कोई भी डाउट है किसी भी क्वेश्चन में तो कमेंट सेक्शन में आप मुझसे पूछ सकते हैं, और अगर आपको लेक्चर अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को लाइक कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.